Good morning friends, welcome to UKC institute. आज का हमारा विषय है nd chapter विज्ञान 9th class. क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? पदार्थ क्या हैं? रासायनिक विज्ञान और भौतिक विज्ञान में पदार्थ उसे कहते हैं जो स्थान घेरते हैं या जिनका द्रव्यमान होता है। हमारे आसपास जो भी पदार्थ पाया जाता है, यानी कि जो भी वस्तु पाई जाती है, वो सभी पदार्थ में आती है, क्योंकि कोई भी वस्तु हमारे आसपास या तो ठोस में, द्रव्य में या फिर गैस में पाई जाती है। ठोस में हमारे लकड़ी है, दरवाजे हैं, अलमारी है, द्रव्य में पानी है या गैस में हवा है। कोई भी चीज़ें हैं वो तीन रूप में हमारे पाई जाती हैं। पदार्थों को दो रूपों में यानी कि भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन में बांटा गया है। भौतिक परिवर्तन में ठोस, द्रव्य, गैस आते हैं और रासायनिक परिवर्तन में प्लाज्मा यानी कि ऐसे परिवर्तन आते हैं जो हमें दिखते नहीं हैं। ठोस में हमारी कुछ विशेषताएं, पद, ये पदार्थ की वह अवस्था है जिसमें आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होते हैं, यानी कि हमें पता होता है, हमें कंफर्मेशन होती है कि ये कितनी जगह में रख जाएंगे या कितने भारी हैं, हम ये पता लगा सकते हैं। द्रव्य में जो होता है आकार अनिश्चित होता है, यानी कि किसी भी बर्तन में उसको रख लो वो उसी का आकार ले लेता है, लेकिन आयतन उसका निश्चित होता है, यानी कि वो पानी कितना है वो वो बदलेगा नहीं। गैस में दोनों ही अनिश्चित होते हैं और ये बताते हैं कि आ, बताते हैं कि इसमें हमारा जो आकार है और आयतन है वो निश्चित है, वो अनिश्चित है। चाहे हवा है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, वो सब अनिश्चित हैं, उनका आकार भी और उनका आयतन भी। अब हम बात करते हैं भौतिक परिवर्तन की। भौतिक परिवर्तन में भौतिक रूप से परिवर्तन होता है। पदार्थ में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें केवल उसकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है तथा उसके रासायनिक गुणों व अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे शक्कर का पानी में घुल जाना, कांच का टुकड़ा, यानी कि वो परिवर्तन जो हमें दिखते हैं वह परिवर्तन भौतिक परिवर्तन होते हैं। भौतिक परिवर्तन के कुछ गुण होते हैं। जो ये परिवर्तन है वो रंग के आधार पे, उसकी सुगंध के आधार पे, उसके आकार के आधार पे होते हैं। रासायनिक परिवर्तन यह वह परिवर्तन है जिसमें पदार्थ के रासायनिक गुणों तथा संगठन में परिवर्तन होता है तथा नया पदार्थ बनता है। रासायनिक परिवर्तन होने पर परिवर्तन का कारण हटाने पर आवश्यक नहीं है कि प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त हो, यानी कि जो हमने कर दिया परिवर्तन, ज़रूरी नहीं है कि हमें परिवर्तन प्राप्त हो। जैसे कि अगर हमने कोई लकड़ी जला दी है तो ज़रूरी नहीं है कि वो लकड़ी दोबारा वापस आ जाए। इसे हम रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। कोई भी चीज़ अगर हमने परिवर्तन कर दी है तो वो वापस नहीं आ सकती, यानी कि वो रासायनिक परिवर्तन है। मिश्र धातु दो या दो से अधिक धात्विक तत्वों से आंशिक या पूर्ण ठोस विलयन को मिश्र धातु कहते हैं। इसका मतलब यह है कि जब हम दो या दो से अधिक तत्वों को या धातुओं को मिलाते हैं तो वो मिश्र धातु बनाती है, जैसे कि कांसा, पीतल इसके एक उदाहरण हैं। भौतिक और रासायनिक परिवर्तन के अपनी अपनी विशेषताएँ। भौतिक रूप से अलग अलग परिवर्तन होते हैं, रासायनिक रूप से अलग अलग परिवर्तन होते हैं। भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों में काफ़ी अंतर है। जो भौतिक परिवर्तन है वो दिखते हैं, जो रासायनिक परिवर्तन है वो नहीं दिखते हैं या पता नहीं चलता है कि कब परिवर्तन हो गए हैं। रासायनिक परिवर्तन के गुण हैं। रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप बनने वाला पदार्थ रासायनिक गुणों व संगठनों में प्रारंभिक पदार्थ से पूर्णतः भिन्न होता है, यानी कि पहले से बिल्कुल अलग होता है, उसकी अवस्था बिल्कुल बदल जाती है। मिश्रण क्या है? जब मिश्रण का सिंपल अर्थ होता है मिलना। अगर हम कोई भी वस्तु आपस में मिलती है तो वो मिश्रण कहलाती है, चाहे वो द्रव्य हो, ठोस हो, गैस हो, कुछ भी आपस में मिलता है और वो नया पदार्थ बनाता है तो उसे हम मिश्रण कहते हैं। दो प्रकार के मिश्रण होते हैं, समांगी और विषमांगी। समांगी मिश्रण में हमें उसके कण दिखते हैं, सॉरी समांगी मिश्रण में हमें उसके कण नहीं दिखते हैं और विषमांगी में हमें उसके कण दिखते हैं। समांगी मिश्रण का उदाहरण है जैसे पानी में चीनी घोल देना, और विषमांगी का उदाहरण है जैसे कि पानी में मिट्टी घोल देना। तो वो कण अगर हमें दिख रहे हैं तो वो विषमांगी मिश्रण है, और कण नहीं दिख रहे हैं तो वो समांगी मिश्रण है। विलयन का विलयन क्या है? जब दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है तो उसे हम विलयन कहते हैं। विलयन के कई प्रकार हैं, जैसे तनु विलयन। जब किसी विलयन में विलेयक की मात्रा अधिक और विलायक की मात्रा कम होती है तो ऐसे विलयन को तनु विलयन कहते हैं। और सांद्र विलयन, संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन, अति संतृप्त विलयन, गैस विलयन, द्रव्य विलयन, ठोस विलयन इसके भी प्रकार माने जाते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, विलेय और विलायक। ये दोनों ही नाम विलयन में बड़े महत्वपूर्ण माने जाते हैं। विलेय वो जो हम घोल रहे हैं और विलयन वो, विलायक वो जिसमें हम घोल रहे हैं। अगर हम पानी में चीनी घोल रहे हैं तो वो हम चीनी हमारी विलेय होगी और पानी हमारा विलायक होगा। विलयन के गुण होते हैं, ये एक समांगी मिश्रण है और इसे नैनोमीटर में नापा जाता है।
विलयन की सांद्रता यानी कि उसकी क्वालिटी, यानी कि उसकी विशेषता, यानी कि उसकी क्षमता को नापा जाने का एक माध्यम है। निलंबन क्या है? यह एक विषमांगी मिश्रण है जिसके कण घुलते नहीं हैं, जो हमें साफ साफ दिखाई देते हैं। आटे का पानी का मिश्रण यानी कि आटा गूंदना एक विषमांगी या विषमांगी मिश्रण है जो निलंबन का एक उदाहरण है। निलंबन के गुण हैं, ये एक विषमांगी मिश्रण है, इसके कण हमें अपनी आंखों से दिखते हैं। सूर्य का प्रकाश है वो भी एक विषमांगी मिश्रण है। कोलाइड विलयन, कोलाइड विलयन के कण निलंबन के कणों की अपेक्षा आकार में छोटे होते हैं, कारण यह समांगी मिश्रण प्रतीत होते हैं, परंतु वास्तव में ये विषमांगी मिश्रण होते हैं क्योंकि हमें वो दिखते हैं। वो निलंबन से थोड़े छोटे होते हैं पर दिखते हैं, अगर दिखते हैं तो वो विषमांगी हो गए, क्योंकि विषमांगी में यही बात की गई है कि जो कण हमें दिखते हैं वो विषमांगी होते हैं, जो कण नहीं दिखते हैं वो समांगी होते हैं। कोलाइड के गुण होते हैं, कोलाइड एक विषमांगी मिश्रण है। कोलाइड के कण इतने बड़े होते हैं कि वह प्रकाश को फैला देते हैं, जिससे प्रकाश का गर्म दृष्टिगोचर हो जाता है, यानी कि वो फैल जाता है। कोलाइड विलयन के घटक, कोलाइड विलयन में घटक यह घटक हैं परिक्षिप्त अवस्था तथा परिक्षिप्त माध्यम। विलेय पदार्थ की तथा तरह घटक परिक्षिप्त कणों जो कोलाइड रूप में रहते हैं उसे परिक्षिप्त अवस्था कहते हैं। टिंडल प्रभाव वह प्रभाव है जो कोलाइड का ही एक हिस्सा माना जाता है, एक उदाहरण माना जाता है। जब सूर्य के प्रकाश में धूल कण फैल जाते हैं तो वह टिंडल प्रभाव माना जाता है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप सुबह उठते हैं और आप दरवाज़ा खोलते हैं तो आपको सूर्य की किरणें नज़र आती हैं। वो नज़र इसलिए आती हैं क्योंकि उसमें धूल धूल कण मिश्रण करके यानी कि रासायनिक परिवर्तन करके उसमें वह अपने पुंज को फैला देते हैं, जिस बात को जॉन टिंडल ने कहा था, इसलिए इस क्वेश्चन का नाम टिंडल इफेक्ट रखा गया है। तत्व से आप क्या समझते हैं? रासायनिक तत्व ऐसे उन शुद्ध पदार्थों को कहते हैं जो केवल एक ही तरह के परमाणुओं से बने होते हैं या जो ऐसे परमाणुओं से बने होते हैं जिनमें नाभिक में समान संख्या प्रोटॉन होती हैं। तत्वों से मिलकर हमारा यौगिक बनता है और यौगिक तत्वों का एक ग्रुप या समूह होता है। मिश्रण और यौगिक में ये अंतर आपको बता रखा है सामने। यहाँ पे हम अपनी वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you for watching my video. Please like and subscribe, comment. Thank you. हम आगे ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।